तर रेलवे के महापरबंदग पद्भार ग्रहन करने के बाद पहली बार मुरादबाद पहुंचे जहां पर उन्होंने मुरादबाद से लेके शाजहापूर तक का विंडो निरिक्षन किया इस दौरान वो मुरादबाद के रेलवे स्टेशन पर कुछ समय के लिए रुके ज साथ ही मुरादबाद के मंडर रेल परबंदग और सभी अधिकारियों की सरहना भी की महापरबंदग का ये कहना है कि कोरोना काल में रेलवे प्रशासन द्वारा यात्री सुवधाओं को लेकर काम किया जा रहा है और साथ ही जो काम अधूरे पड़े हैं उनको पूरा करने के लिए भी लागातार रेल परशासन काम कर रहा है उत्तर रेलवे के महापरबंदग ने कारेभार संभालने के बाद रेलवे को उन्नती की ओर आगे बढ़ाने के साथ साथ यात्री सुवधाओं को लेकर काम शुरू कर दिया है रवेवार को दिल्ली से मुरादबाद रहे कारियों की जानकारी ली महापरबंदग ने मुरादबाद डिवीजन के अधिकारियों के साथ बातचीत करने के बाद कुछ समय के लिए मुरादबाद रेलवे स्टेशन का निरिक्षण किया और इस्टेशन पर किये गए विकास कारियों की जानकारी ली मौजूद रे इल्वे स्टेशन देखने के बाल मुरादबास से शाजहापुर तक का विंडो निरिक्षन किया, सभी विवस्थाओं को देखने के साथ दिशा निर्देश भी दिये। इस दोरान मंडल रेट प्रबंदक तरुन प्रकाश, सीनिय डी सीएम रेखा शर्मा, अपर मंडल रेट प्रबंदक मान सिंग मीना, सीनिय डी पी ओ विपल गोयल के साथ अन्य अधिकारी भी मौजूद रहे। सिटी चैनल समधाता से बात करते हुए माप्रबंदक ने बताया। सब्सक्राइब करते हैं कि जो भी राज्य सरकारों के और केंट सरकार में ग्रहाव भाग के और हेल्थ विभाग के और हेल्थ विभाग के और के जो निदेशों उसके अनुरूफ हम लोग अपनी ट्रेनों का संचालन करें तो इसी दिशा में अभी केवल रिजर्व ट्रेन्स चला रहे हैं और जो लोकल डिमांड होती हैं जो जहां पर हमें लगता है कि जब ट्रेन्स चलाने तब डिमांड पूरी हो सकती है तो उसको हम लोग कोशिश करते हैं कि रिजर्व ट्रेन्स कुछ रूट्स पर इंट्रडूस कर सके और वहां पर लोगों की ज़रूरतों को पूरा कर सके तो इसी दिशा में मैं अधिकार्व में अधिकार्यों